नमस्कार दोस्तों, welcome back to our channel Money Solution. दोस्तों जैसा कि आप लोग जानते हैं इधर मार्केट किस तरह से ट्रेड कर रहा है और 2022 का जो साल है वो भी एंड होने वाला है। इस वीडियो में दोस्तों मैं आज आपके सामने जो मेरी एक पर्सनल स्टोरी है वो शेयर करना चाहूंगा, जिससे आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिलेगी अपने फाइनेंशियल डिसीजन लेने में। कल की बात है दोस्तों, जो मेरा दोस्त विकास है वो मेरे पास आया और हम फाइनेंस को लेकर कुछ इधर डिस्कस करने लगे। उसके बाद उसने बताया कि 2022 का जो साल है वो एंड होने वाला है और साथ में जो 31 मार्च 2022 को जो इनकम टैक्स है वो भी पूरी तरह से कंप्लीट करना है। तो मैं इधर कुछ जो सेविंग है वो करना चाहता हूं जिससे मेरी जो इनकम टैक्स है उसमें कुछ रिबेट मिल जाए। तो मैंने कहा भैया बहुत अच्छी बात है, आज ही स्टार्ट कर, लेकिन तू इतनी जल्दी में कहाँ जा रहा है? तो उसने मुझे बताया कि जो मैं अभी पचास हज़ार रुपये की जो टैक्स सेवर एफडी है वो करवाने जा रहा हूँ, जिससे मेरा जो इधर इनकम टैक्स है वो भी इसमें छूट मिलेगी और साथ में इधर जो मेरा सेविंग है वो भी हो जाएगा, यानी कि मैं इधर एक तीर से दो निशाने लगा दूंगा। ये दोस्तों बात सुनकर मुझे हंसी आ गई। तो विकास ने पूछा कि इसमें हंसने वाली कौन सी बात है, मैं तो ये सही काम कर रहा हूं कि मेरी सेविंग भी हो रही है और साथ में मेरा इनकम टैक्स है वो भी इधर जो है बच जाएगा। मैंने कहा देखा अगर तू जो टैक्स सेवर जो अगर एफडी करवाने जा रहा है तो इससे सिर्फ तेरा एक ही काम कंप्लीट हो पाएगा कि वो है कि तुम जो इनकम टैक्स है वो इधर बचा लेगा, लेकिन जो दूसरा तुम सेविंग की बात कर रहे हो वो इधर जो टैक्स सेवर एफडी से तुम्हारा नहीं बच पाएगा। भैया इसके बाद विकास ने इधर रिप्लाई किया कि ऐसे थोड़ा ही होता है। मैं बोला चल तुझे मैं डिटेल में समझाता हूँ। तो मैंने दोस्तों उससे कहा कि भैया देख, अगर तू फिक्स डिपॉजिट इधर करवाएगा तो बैंक इधर है एफडी के ऊपर जो है चार से पांच परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको देगा हर साल। उसके बाद लेकिन अगर हमारे देश की जो इन्फ्लेशन है वो पाँच परसेंट से ज़्यादा बढ़ रही है, यानी अगर हम महंगाई को कैलकुलेट करें तो वो तो जितना हमें जो रेट ऑफ इंटरेस्ट बैंक से मिल रहा है उससे ज़्यादा वो बढ़ रही है, यानी कि जितना हमें इधर इंटरेस्ट हमारे जो पैसे के ऊपर यानी कि जो पचास हज़ार रुपये तू जमा करवाएगा उससे ज़्यादा तो इधर इन्फ्लेशन बढ़ जाएगा। तो जितना पैसा हम इधर बैंक में सेव करवाएंगे उससे जो ज़्यादा तो हमें जो मार्केट का जो इन्फ्लेशन बढ़ रहा है हमारे देश में, हमें उधर नुकसान हो जाएगा। तो इधर तुम्हारा सिर्फ एक ही जो गोल है वो कंप्लीट हो पाएगा कि भैया जो तुम्हारा इनकम टैक्स सिर्फ बच जाएगा, लेकिन जो तुम लोग सेविंग की बात कर रहे हो विकास भाई तुम्हारा ये इधर से नहीं हो पाएगा। तो इसके बाद तुरंत विकास का रिप्लाई आता है कि ऐसे थोड़ा ही होता है। मैं बोला ठीक है, विश्वास नहीं आ रहा तो एक काम कर, पूरे पूरे जो इंटरनेट है उसके ऊपर मार्केट को पूरा एनालिसिस कर ले, देख ले कि हमारे देश का जो इन्फ्लेशन है कितना बढ़ रहा है और तुम्हें जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है कितना मिल रहा है, यानी कि जितना तुम इधर बैंक में जमा करोगे पैसा रेट ऑफ इंटरेस्ट मिला के भी उसको अपने ही पैसे पर तुम्हें नुकसान होगा और जिससे तुम्हारे जो दोनों गोल है कंप्लीट नहीं हो पाएंगे। इसके बाद क्या था दोस्तों, इसके बाद विकास बोला कि इसका सोल्यूशन क्या है। तो दोस्तों इसका सोल्यूशन बहुत ही ईजी है। जहां तक जो मैंने अपनी जो मार्केट की रिसर्च की है, मैंने फुल जो इसके ऊपर जो एनालिसिस किया है वो मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा। और दोस्तों साथ में ये सिर्फ विकास के लिए नहीं है, आप लोगों के लिए भी है कि भैया जब आप कंफ्यूजन में हो, अगर, अगर आप इस तरह से करना चाहते हैं कि भैया आपका जो सेविंग भी हो जाए और साथ में जो आपका इनकम टैक्स है उसके अंदर भी कुछ आपको राहत मिल जाए, तो एक सोल्यूशन मैंने इधर पूरी तरह से एनालिसिस किया है जो मैं मेरे दोस्त विकास और आप सभी लोगों को इस वीडियो के अंदर पॉइंट बाय पॉइंट जो है डिस्कस करना चाहूंगा। देखिए दोस्तों, जहां तक मैंने जो अपनी पर्सनल जो रिसर्च किया तो मुझे जो म्यूचुअल फंड है वो बहुत सही लगते हैं सेविंग के लिए, और म्यूचुअल फंड में भी हमें बहुत सारे जो ऑप्शन मिल जाते हैं, बट हमें सेविंग के साथ इधर जो टैक्स बेनिफिट भी सेव करना है यानी वो भी हमें चाहते हैं, तो फिर हमारे लिए बेस्ट रहता है कि ELSS फंड यानी कि equity linked saving scheme. ELSS fund में आपको इक्विटी का एक्सपोजर तो मिलता ही मिलता है, साथ में आपको जो दोस्तों जो आपका पैसा है वो भी इधर पूरी तरह से सेव हो जाता है, और जो दोनों गोल हैं आपके इधर एक ही जो म्यूचुअल फंड के साथ इधर दोस्तों आपके पूरे हो जाते हैं। दोस्तों अब बात आ जाती है कि कौन सा जो ELSS फंड है हमारे लिए बेटर रहेगा, क्योंकि आपको पता है दोस्तों जो स्टॉक मार्केट है, मार्केट पूरी तरह से इधर आपको कभी ना कभी उतार चढ़ाव इधर देखने को मिलते ही होंगे। तो जब भी हम किसी भी फंड के अंदर इन्वेस्टमेंट करते हैं तो हमें जो मार्केट में पूरी रिसर्च करनी पड़ती है, उसी के बाद हमें किसी फंड के अंदर इन्वेस्टमेंट करना रहता है। दोस्तों जब ELSS फंड के ऊपर मैंने अपनी पर्सनल जो खुद की रिसर्च की, बहुत सारा टाइम लगा, उसके बाद दोस्तों जो एक न्यू ELSS फंड है मुझे बहुत ही अच्छा लगा दोस्तों, उसका नाम है samco ELSS tax saver fund, जिसके अंदर हम जो अपनी इन्वेस्टमेंट की जर्नी स्टार्ट कर सकते हैं। दोस्तों अब आप लोग बोलेंगे कि जो samco ELSS tax saver fund उसके अंदर ही हम जो है इधर इन्वेस्टमेंट क्यों करें, तो चलिए इस फंड को लेकर इधर जो पूरी डिटेल की बारीकी सी जानकारी है हम आप लोगों के सामने इधर शेयर करते हैं, ताकि आपके जो पूरे डाउट हैं इधर क्लियर हो जाए। दोस्तों जो samco है अभी जो नया ELSS फंड है वो लॉन्च करने जा रहा है, जिसमें आपको जो सेक्शन 80C के तहत टैक्स बेनिफिट भी मिलेगा और साथ में यहां पर आपको जो मिड कैप और स्मॉल कैप इंडेक्स है उसका भी एक्सपोजर इधर आपको जो बेनिफिट है देखने को मिलेगा। और आप लोगों को पता है कि जो स्मॉल कैप और जो मिड कैप है उन्होंने हमेशा से ही अच्छा परफॉर्म किया है लार्ज कैप की अपेक्षा। अगर आप यहां पर जो एवरेज थ्री साल का जो अगर रोलिंग रिटर्न देखोगे तो Nifty mid small cap 400 index ने आठ परसेंट से ज्यादा का रिटर्न दिया है निफ्टी 500 इंडेक्स के मुकाबले। तो चलो हम एक जो डाटा है वो रीड कर लेते हैं ताकि अगर आपके मन में कोई कंफ्यूजन हो वो इधर दूर हो जाए। दोस्तों इधर मैं रिटर्न दिखाने के लिए मैं आपके सामने जो अपनी लैपटॉप स्क्रीन है वो शेयर करना चाह रहा हूं। देखिए जो इधर आपको जो ईयर दिखाई दे रहा है, उसके बाद जो निफ्टी फिफ्टी के जो आ, कितना रिटर्न दिया वो दिखाई दे रहा है, उसके बाद जो मिड कैप वन फिफ्टी ने कितना रिटर्न दिया है, स्मॉल कैप 250 ने कितना रिटर्न दिया है। देखिए अगर हम बात करें 2006 साल की, मतलब 2006 में अगर आप देखोगे तो निफ्टी 50 ने इधर इकतालीस परसेंट का रिटर्न दिया था, जबकि अगर मिड कैप 150 को देखोगे तो 27 परसेंट का रिटर्न दिया था, स्मॉल कैप 250 को देखोगे तो इधर 31 परसेंट का रिटर्न दिया था। अगर आप इधर देखेंगे भैया 2013 में या 2014, चलो हम नजदीक आ जाते हैं थोड़ा, देखिए 2017 में देखेंगे तो भैया इधर जो निफ्टी 50 ने 28 परसेंट का रिटर्न दिया था, जबकि मिड कैप 150 ने पचपन का रिटर्न दिया था और अगर स्मॉल कैप 250 देखें तो इधर 60% का रिटर्न दिया था। तो आप लोग देख रहे होंगे कि भैया जो निफ्टी 50 से जो मिड कैप और स्मॉल कैप है ये अच्छा ही परफॉर्म कर रहे हैं। उसके बाद अगर आप 2021 का डाटा देखोगे तो देखिए इधर जो है निफ्टी 50 ने 26% का रिटर्न दिया था, मिड कैप 150 ने 49% का रिटर्न दिया था, जबकि स्मॉल कैप 250 ने इधर 25% का रिटर्न दिया था। अगर आप ओवरऑल देखोगे, अगर एवरेज इधर निकालो, क्योंकि पूरी जो लिस्ट है वीडियो लंबी चली जाएगी, हम ओवरऑल देख लेते हैं। ओवरऑल अगर आप एवरेज देखोगे तो देखिए इधर जो निफ्टी 50 है उन्होंने ओवरऑल इधर 16% का रिटर्न दिया है, जबकि मिड, मिड कैप जो 150 है उसने इधर 24% का रिटर्न दिया है, जबकि स्मॉल कैप 250 ने इधर 25% का रिटर्न दिया है। तो आप लोग देख लीजिए, अगर आप ओवरऑल देखोगे तो देखिए दोस्तों 16, आ, आ, उसके बाद 24, 25, यानी 8 या 9% का जो ज्यादा रिटर्न है इधर स्मॉल कैप और मिड कैप ने दिया ही है लार्ज कैप की अपेक्षा। तो अभी आप लोगों के कंफ्यूजन दूर हो गए होंगे कि इतना जो ज्यादा रिटर्न है 8% का, इधर जो 9% का आप लोग देख रहे होंगे, वो एक्सपोजर आपको मिड कैप और स्मॉल कैप से वो अलग से इस म्यूचुअल फंड के अंदर यानी इस ELSS फंड में आपको अलग से बेनिफिट मिलेगा। दोस्तों एक और इंपॉर्टेंट चीज मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा, ये जो samco ELSS tax saver fund है उसमें जो हमारा पैसा है वो आगे इन्वेस्टमेंट होगा मिड कैप और स्मॉल कैप के जो कंपनियों यानी फंड के अंदर इन्वेस्टमेंट होगा। जबकि अगर आप दूसरे कंपनियों के ELSS फंड देखते हो तो वो मोस्टली जो हमारा पैसा है वो इन्वेस्टमेंट कहां पर करते हैं, लार्ज कैप की जितने भी कम कंपनियां हैं या फंड के अंदर। तो इसलिए मैं आप लोगों को रिकमेंड कर रहा हूं कि भैया जो samco ELSS जो tax saver fund है इसके अंदर जो हमें जो मिड कैप और स्मॉल कैप का जो अलग से जो एक्सपोजर है, जैसा कि मैंने आपको बताया 8% 9% जो ज़्यादा रिटर्न दिया है, अगर हम लास्ट में इधर देखते हैं जो मैंने इधर आपको जो चार्ट दिखाया था, तो वो भी एक्सपोजर हमें samco ELSS tax saver fund में अलग से देखने को मिलेगा। तो ये ELSS फंड है पूरी तरह से हेक्साशील्ड टेस्टेड है और उसके बाद ही हमारे सामने आया है ताकि हमारा जो इन्वेस्टमेंट है सही से उसके। देखिए जो छह टेस्ट है उसके पास करने के बाद ही जो हेक्साशील्ड जो फ्रेमवर्क है वो काम करता है। सबसे पहले जो है competitive strength and pricing power of Hexashield test pass, उसके बाद है balance sheet and debt Hexashield test pass, यानी जो ये टेस्टेड है उसके बाद ही पास होने के बाद ही जो फंड है इधर हमारे सामने आया। अगर थर्ड हम टेस्ट की बात करें वो है reinvestment and growth Hexashield test. Fourth जो अगर हम टेस्ट की बात करते हैं वो corporate governance and leadership Hexashield test, और उसके बाद है कैश फ्लो हेक्साशील्ड टेस्ट और रेगुलेटरी हेक्साशील्ड टेस्ट। तो आप लोग देख रहे होंगे इतने सारे जो टेस्ट पास करने के बाद samco ने जो ये ELSS फंड है अभी जो लॉन्च करने वाला है, जिसकी अगर हम इस फंड की यानी जो samco ELSS tax saver fund की जो ओपन डेट है वो है दोस्तों 15 नवंबर 2022 और इस फंड की जो क्लोज डेट है वो है 16 दिसंबर 2022। तो ये जो ओपन एंड जो क्लोज डेट है इस जो फंड की है। उसके बाद अगर हम इसका बेंचमार्क देखते हैं वो है निफ्टी 500 इंडेक्स TRI। अगर हम मिनिमम अमाउंट देखें तो इधर पाँच सौ रुपये से हम अपने इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं और साथ में पाँच सौ रुपये का जो मल्टीपल यानी इसका गुणांक से हम आगे अपनी इन्वेस्टमेंट की जर्नी स्टार्ट इधर रख सकते हैं। samco ने दोस्तों जो ये ELSS फंड है वो जो बेस्ट हेक्साशील्ड पास जो 35 स्टॉक्स है उनको ऐड करके जो ये फंड है तैयार किया है। और लोगों को ये वहम है कि भैया जो स्मॉल कैप और जो मिड कैप कंपनी का जो बिजनेस है वो अच्छा परफॉर्म नहीं करता है। लेकिन मैं आपको कुछ कंपनियों के नाम इधर लेना चाहूँगा, जैसे कि जोकी है, कजारिया है, सी एल है। ये कंपनियों ने दोस्तों कितना अच्छा परफॉर्म कर रही हैं और आने वाले समय में ये जो लार्ज कैप में कन्वर्ट हो सकती हैं। दोस्तों मिथ पर आपको ध्यान मत देना है, अपनी रिसर्च करनी है और उसी के बाद है दोस्तों आपको इस फंड के अंदर अपनी जो है इन्वेस्टमेंट करनी है। एक बात और इधर लोगों को बहुत सारा डाउट होता है कि जो स्मॉल कैप और जो मिड कैप जो फंड रहते हैं वो काफी वोलाटिल रहते हैं। ये बात अगर हम शॉर्ट टर्म के लिए बात करें तो वोलाटिलिटी इधर बहुत ज़्यादा रहती है, लेकिन अगर हम बात करें तीन साल के लिए तो इधर जो वोलाटिलिटी है वो बहुत कम हो जाती है। इसलिए दोस्तों जो स्मॉल कैप और जो मिड कैप फंड है वो ELSS के लिए बहुत ही परफेक्ट माने जाते हैं। तो अब देर किस बात की है, Samco ELSS tax saver fund से आपके जो अपने सेविंग और इन्वेस्टमेंट की जर्नी है दोस्तों, जो टैक्स सेविंग की है वो आज ही स्टार्ट कीजिए, जिसका जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया, उधर से आपको फुल इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी Samco ELSS tax saver fund के बारे में कि भैया और आपको जो भी जानना चाहता है उसका जो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया, आपको फुली डिटेल इधर मिल जाएगी। फिर भी दोस्तों अगर Samco ELSS tax saver fund के बारे में आपका कोई डाउट्स है या कोई कमेंट है तो मुझे आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा, मैं उसका जरूर रिप्लाई करूंगा। और भी आपके कोई डाउट है वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट कीजिएगा। तो दोस्तों दोबारा से फिर मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर दोस्तों आप टैक्स सेविंग और साथ में और सेविंग का दोनों का अगर डबल धमाका यानी डबल बेनिफिट लेना चाहते हैं तो दोबारा से मैं आपको इधर रिकमेंड करूंगा Samco ELSS tax saver fund, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया। आज ही अपने इन्वेस्टमेंट की जर्नी शुरू कीजिए। दोस्तों फिर मिलेंगे इसी तरह वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।